गुरुवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए नेशनल फिल्म अवार्ड्स के विजेताओं का ऐलान किया गया। द कश्मीर फाइल्स के नाम दो दो अवार्ड्स गए। Pallavi Joshi को फिल्म के लिए बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड मिला, तो वहीं द कश्मीर फाइल्स को राष्ट्रीय एकता सर्वश्रेष्ठ फिल्म कैटेगरी में विजेता चुना गया है। Pallavi Joshi ने National Award मिलने के बारे में नहीं सोचा था। उनके लिए ये किसी सरप्राइज से कम नहीं था। जब ये अनाउंसमेंट हुई तब वह शिकागो में थीं। हाल ही में Pallavi Joshi ने अवार्ड मिलने पर अपनी फीलिंग्स शेयर की हैं। हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक पल्लवी ने कहा, यहां शिकागो में सुबह के छह बज रहे थे और मैं सो रही थी। जब मुझे कॉल आने शुरू हुए तब मुझे पता चला। काफी समय तक मुझे लगा ही नहीं कि मुझे बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है। हम अपनी आगामी फिल्म द वैक्सीन वॉर के प्रचार के लिए दौरे पर हैं और इस वक्त इसे सेलिब्रेट करने का इससे बेहतर। Pallavi Joshi ने कश्मीर फाइल्स को राष्ट्रीय एकता सर्वश्रेष्ठ फिल्म कैटेगरी में अवार्ड मिलने पर भी खुशी जताई है। उन्होंने दुनिया भर के सताए हुए समुदाय को अवार्ड समर्पित किया। उन्होंने ये भी कहा कि ये अवार्ड उनके लिए एक करारा जवाब है जो फिल्म की आलोचना कर रहे थे। बकौल पल्लवी, फिल्म की रिलीज के समय काफी बवाल मचा था। जो लोग फिल्म के खिलाफ आंदोलन कर रहे थे या इसके खिलाफ आक्रोश फैलाने की कोशिश कर रहे थे, उनकी संख्या बहुत कम थी, लेकिन सोशल मीडिया पर उनकी मौजूदगी काफी ज्यादा थी। कई लोगों ने इस फिल्म को नापसंद नहीं किया, वरना मूवी हिट नहीं होती। ज्यादातर यूथ को फिल्म पसंद आई। यह अवार्ड उनके लिए एक जवाब है जो इसकी आलोचना कर रहे थे। इंडिया की पहली बायोसाइंस फिल्म द वैक्सीन वॉर इसी साल 28 सितंबर को रिलीज होने के लिए एकदम तैयार है। विवेक अग्निहोत्री की फिल्म में Pallavi Joshi और नाना पाटेकर लीड रोल में हैं। फिल्म भारत बायोटेक और Indian Council of Medical Research द्वारा कोवैक्सीन बनाने की जर्नी को दिखाएगी।